हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का reasoning life by Deepak sir, one stop solution of reasoning के धमाकेदार दोस्तों प्लेटफॉर्म पर। और मैं दीपक तीर्थयानी आप सभी लोगों का तहे दिल से स्वागत करता हूं। रात को आठ बजे से चलने वाली इस बेहतरीन क्लास के अंदर जो कि पुनर्जन्म सीरीज के रूप में आप लोगों के लिए चलेगी। और आज का जो टॉपिक हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो है Classification. आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, जहां कहीं पर भी Reasoning आती हो, तो आप लोग बिल्कुल तैयार रहिएगा। डेली शाम को आठ बजे Classification टॉपिक के साथ पहले पढ़ेंगे आप लोग verbal reasoning, then non verbal, और फिर पढ़ेंगे आप लोग लॉजिकल Reasoning. जी हाँ, बेहतरीन चीजें आप लोगों के लिए स्टार्ट होने वाली है। तो फटाफट से एक बार दोस्तों सेशन को शेयर कर दें, अपने सारे दोस्तों मित्रों को इन्फॉर्म कर दें कि Deepak Sir लेकर आ चुके हैं पुनर्जन्म सीरीज को कंटिन्यू करते हुए आपके लिए Classification पार्ट वन। नाम से ही पता लग रहा है Classification अर्थात वर्गीकरण। वर्गीकरण किन चीजों का होता है? जिनके अंदर समान लॉजिक होता है। यानी आपको चार ऑप्शन जो मिलते हैं उनके अंदर तीन ऐसे लॉजिक, मतलब तीन जो है उसका एक ग्रुप बनेगा, एक ऐसा होगा जो डिफरेंट होगा, उसको आपको आइडेंटिफाई करना होगा। ठीक है, बात समझ में आ रही है? तो सभी लोग तैयार हैं? सभी बच्चे एक बार थम्स अप करके बता दें कि यस सर बिल्कुल रेडी हैं। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं पुनर्जन्म सीरीज में। <clears throat> चलिए एक बेहतरीन मोटिवेशनल कोट के साथ। लीजिए, एक बेहतरीन मोटिवेशनल कोट के साथ में दोस्तों हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं। जब भी आप कुछ हासिल करना चाहते हो तो अपनी आंखें खुली रखिए। ठीक है, कैसे हो आप सभी लोग? सभी लोग सबसे पहले मैं जानना चाहता हूं, आशीष, चंदन, शालू पटेल, दुर्गेश कुमार, पबजी किंग, श्याम विश्वकर्मा, विक्की, धनंश्री गायकवाड़, नितेश राज, अमित कुमार, नुतेश कुमार, और उसके साथ साथ कपिल गौतम, श्याम विश्वकर्मा, श्रेया तिवारी, सभी लोगों का तहे दिल से स्वागत है भाई। जल्दी से आ जाएंगे दोस्तों। जब भी आप कुछ हासिल करना चाहते हो तो अपनी आंखें खुली रखिए, ध्यान दें, पक्का कर लें क्या जो चाहते थे ये वही है, कहीं आप अपने टारगेट से हटके कुछ और तो नहीं करने लग गए। बहुत साल पहले आप लोगों ने एक डिसीजन लिया होगा, या कुछ समय पहले हो सकता है बहुत सारे बच्चों ने डिसीजन लिया हो कि भाई साहब हमें पढ़ना है, पर मन में कहीं ना कहीं एक असमंजस जैसी स्थिति जरूर कभी ना कभी आई होगी कि यार मुझे ये नहीं ये करना चाहिए या ये नहीं ये करना चाहिए।
पढ़ाई को सेकंड प्रायोरिटी दूं या फिर जो है बाकी चीज़ें हैं उनको साइड में रखकर पढ़ाई को फर्स्ट प्रायोरिटी दूं, ठीक है ना। ये आपके मन में बहुत सी बार चलता होगा। लेकिन दोस्तों जो भी है ना, अपनी आंखें खुली रखना। आपको ये पता होना चाहिए कि आप जिस भी जगह पर जितनी भी मेहनत कर रहे हो तो उसके बाद कुछ साल के बाद में या फिर जितना भी टाइम पीरियड आपने डिसाइड किया है उसके बाद आप सक्सेसफुल होंगे या नहीं होंगे, आपको वो चीज़ मिलेगी या नहीं मिलेगी, उसका प्लान आपके पास में पूरा होना चाहिए। कहने का मतलब ये, ठीक है गाइस, क्लियर है। आज का सेशन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है, जो भी बच्चे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, reasoning life by Deepak sir and reasoning life shorts दोनों ही चैनल्स को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि क्लासेस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। क्लास की पीडीएफ आपको reasoning life by Deepak sir channel, ये जो टेलीग्राम चैनल का नाम है reasoning life by Deepak sir channel, जिसका लिंक ध्यानपूर्वक देख लें, उसका लिंक भी यही है T dot me slash reasoning life by Deepak sir channel, पूरा लिखा हुआ है, ठीक है ना भाई। तो इसी को टेलीग्राम को आपको ज्वाइन करना है और यहां से पीडीएफ आपको डाउनलोड कर लेनी। इसके अलावा आप सभी लोगों ने ऐप डाउनलोड कर ली होगी, अगर नहीं की है तो कर लेना, क्योंकि इस फ्राइडे आप लोगों के लिए शाम को आठ बजे धमाकेदार टेस्ट होने वाला है, जैसा कि पिछले फ्राइडे को भी हुआ था। एवरी फ्राइडे शाम को आठ बजे आप लोगों के लिए Reasoning का बेहतरीन एक टेस्ट होगा जिसको आप लोगों को लगाना है और ऑल इंडिया में आपकी क्या रैंक आती है और आपको कितने क्वेश्चंस आते हैं ये चेक कर लेना। New A to Z reasoning foundation batch, जी हाँ, new A to Z reasoning foundation batch में अभी भी रजिस्ट्रेशन ओपन है, तो क्लोज होने से पहले ही ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर आपका target SSC, railway, police, patwari, JE, stenographer, CPO, CHSL, इनमें से कोई सा भी एग्जाम है, ठीक है, चाहे यूपी एसआई ही क्यों ना हो या दिल्ली पुलिस ही क्यों ना हो या वेस्ट बंगाल पुलिस, एमपी की कोई वैकेंसी का क्यों ना हो, जहां भी Reasoning आती है, new A to Z complete reasoning foundation batch में बिल्कुल जीरो से लेके हाई लेवल तक सारी चीजें पढ़ाई जा रही हैं। टेन परसेंट का डिस्काउंट है, एक साल की वैलिडिटी है, दो सौ मॉक टेस्ट, कंप्लीट थ्योरी और प्रीवियस ईयर पेपर के क्वेश्चंस के साथ प्रिंटेबल पीडीएफ, आप प्रिंट भी निकाल सकते हो और वीडियो को डाउनलोड करके भी वीडियोस को देख सकते हो। ये सारी फैसिलिटी अपनी ऐप पर अवेलेबल हैं। ऐप का नाम है reasoning life by Deepak sir. कोई भी समस्या हो तो nine six zero two five one four double three two पे कॉल कर लेना, ठीक है। इसके अलावा रिकॉर्डेड बैच भी अवेलेबल है, cgl के लिए भी बैच चल रहा है, RAILWAY का डेडिकेटेड बैच अपना चल रहा है, बिहार SSC का बैच चल रहा है, जिसकी अगर टारगेट बैच चाहिए तो टारगेट बैचेस भी अवेलेबल हैं, टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है। दो सौ Reasoning के मॉक टेस्ट एक सौ पच्चीस रुपए में मिल रहे हैं एक साल की वैलिडिटी के साथ, डेढ़ सौ Reasoning के मॉक टेस्ट नाइन्टी नाइन रुपीज में और हंड्रेड Reasoning के मॉक टेस्ट सेवेंटी फाइव रुपीज में अवेलेबल हैं। इसके अलावा एक्सप्रेस बैच जो कि RAILWAY को डेडिकेटेड है, सभी सब्जेक्ट चल रहे हैं इसमें, सभी सब्जेक्ट की सभी classes, complete theory, previous year paper के question and hundred full length mock test, ten percent का डिस्काउंट है। कोड यूज करेंगे D one zero D ten, ठीक है। इसके अलावा टॉपर्स बैच जो कि SSC को डेडिकेटेड है, SSC के सारे सब्जेक्ट आपको यहां पर मिल जाएंगे, ठीक है, कंप्लीट थ्योरी के साथ।
और अगर किसी का मैथ Reasoning स्ट्रांग है, जीके जीएस वीक है, तो geography, polity, history, science, static GK prepare करने का मौका है आरंभ बैच के फॉर्म में, ठीक है। बुक आपके घर पर पहुंच रही है दोस्तों तीन सौ निन्यानवे रुपए में, SSC को डेडिकेटेड अपनी बेहतरीन लाजवाब प्रैक्टिस बुक। जिस किसी को भी आंखों में परेशानी है ना तो लोड नहीं लेना, बुक भी अवेलेबल है, यहाँ से भी प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। बायलिंगुअल कंटेंट है, सौ सेट है। RAILWAY वाले RAILWAY वाली ऑर्डर कर लें, SSC वाले SSC की ऑर्डर कर सकते हैं, ठीक है गाइस। ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी और कोई भी समस्या हो तो nine six zero two five one four double three two ये अपना टेलीकॉलिंग नंबर है, ठीक है। तो भाई पुनर्जन्म सीरीज में दोस्तों ध्यानपूर्वक सुन लीजिएगा, क्योंकि आज डे वन है, पार्ट वन है, तो मेरी बात ध्यानपूर्वक सुन लेना। अब Classification के क्वेश्चंस का जो तरीका है ना, एग्जामिनर ने चेंज कर लिया है। मैं आपको बताऊं, पहले तो क्या होता था ना कि सीधी सीधी आपको पता है कि चार ऑप्शंस देता था, उनमें तीन में लॉजिक लगता था और एक डिफरेंट होता था। लेकिन अब क्या है ना, वो इसके अंदर भी सिमिलरिटी को जो है किस प्रकार से चेंज करेगा वो आप लोग देख लेना। अभी 2022 में और 2023 में जितने भी पेपर हुए हैं SSC के, विशेष तौर पर मैं यहाँ पर इंडिकेट करूंगा SSC के जितने भी एग्जाम्स हुए हैं, police पटवारी के जितने भी एग्जाम्स हुए हैं, या फिर RAILWAY का आपने एनटीपीसी का पेपर दिया है, तो उसके अंदर भी Classification के जो पूछने के तरीके हैं वो उसने बदल दिए हैं। किस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाता है ये आप लोग समझिए। आजकल क्या होता है ना, एक सेट आपको दे देता है और आपसे कहता है कि आप ज्यादा परेशान मत हो, आप तीन को अलग करके लॉजिक निकालते थे, इससे बेहतर है कि उसने क्या कर दिया, आपको एक सेट दे दिया, आप पहले इस सेट में लॉजिक लगाइए और इस सेट से संबंधित जो आपका लॉजिक या जो भी आपको ऑप्शन मैच कर रहा है उसको आप लोग टिक करके बता दीजिए। ये नए प्रकार के जो प्रश्न है ना, जो आपके एग्जाम में आए हैं, वो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं, तो आप लोग फिलहाल देख लें इनको और फिर उनकी भी प्रैक्टिस करेंगे जो बरसों से चलते आ रहे हैं, बीस साल से चल रहे हैं, ठीक है। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? ये नए प्रकार के प्रश्न हैं। तो आज के सेशन में हम लोग जितने भी प्रश्न डिस्कस करने वाले हैं, ये आप लोग देख रहे हो सिमिलरिटीज, ठीक है, यानी आपको इसके अंदर लॉजिक लगाना है और इससे संबंधित जो भी आपका ऑप्शन है ना उसके अंदर लॉजिक लगाना है। लेकिन इस लाइन को जरूर पढ़ लेना, कभी वो पूछता है, है कभी वो पूछता है नहीं है, तो हमको सारी चीजें सीखनी है। सारे लेटेस्ट पैटर्न के क्वेश्चंस आप लोगों के सामने हैं। तो पहले प्रश्न से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। फिलहाल मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूं कि Classification होता क्या है। ये सेट है, इसमें लॉजिक लगाइए और इससे संबंधित ज्ञात कीजिए। पढ़िए क्या लिखा हुआ है। उस सेट का चयन करें जिसमें संख्या है उसी तरीके से संबंधित हैं जैसे निम्नलिखित सेट की संख्याएं हैं। Select the set in which the number are related in the same way as the या as are the numbers of the following set. इस सेट से संबंधित कौन सा सेट है, आपको उसके अंदर लॉजिक लगाना है, ठीक है। समझ में आ गया होगा आपको <clears throat> प्रश्न।
अब देखिए देखिए हमारी मानसिकता क्या कहती है उस पर भी बात करना बहुत ज्यादा जरूरी है। जब भी आपके सामने इस प्रकार के प्रश्न आते हैं ना, तो कहीं ना कहीं दिमाग में ऐसा चलता है कि मैं इसके अंदर नियरेस्ट स्क्वायर निकाल लूं, मैं किन्हीं दो नंबर का यूज करके तीसरा नंबर बना लूं, जो कॉमन लॉजिक्स होते हैं सबसे पहले जो दिमाग में आते हैं। कोई भी ये नहीं सोचता जब इस प्रकार की चीजें आती हैं कि पर्टिकुलर इन नंबर्स का योग करके भी कभी कोई लॉजिक लग सकता है, ऐसा कोई नहीं सोचता है। मैं लिटरली बता रहा हूं आपको, 99.99% जब भी बच्चा सोचता है ना तो उसको लगता है कि यार किन्हीं दो नंबर का यूज करके तीसरा नंबर बनाऊं, या फिर मैं इसके अंदर कुछ स्क्वायर लगा लूं, या नॉर्मली इनके बीच का गैप देखूं। ये सबसे पहले सोचता है बच्चा। ये कोई नहीं सोचता कि इन तीनों संख्याओं का योग जो आ रहा हो, हो सकता है कि यहां पर भी किन्हीं तीन संख्याओं का योग हमें दे रखा हो। मैं आपको क्लियरली बता देता हूं दोस्तों, 2022 का पेपर आता है और 2022 के पेपर में cgl टायर वन के अंदर दोस्तों ये प्रश्न आता है और उसके अंदर जो लॉजिक दिया जाता है वो आप लोग देख लें क्या दिया जाता है। चार प्लस तेईस, चार प्लस तेईस प्लस सत्रह, क्योंकि आप सोचोगे ही नहीं, आप हमेशा गैप निकालोगे, आपके दिमाग में कभी ये पिक्चर आती नहीं है कि यार इन तीनों संख्याओं का योग करके भी कभी कोई लॉजिक हो सकता है क्या। हो सकता है, एग्जाम में आया है तो नोट करते हुए चलें एक एक लॉजिक को और एक एक पैटर्न को। चार, तेईस और सत्रह जब आप इनको जोड़ेंगे तो दोस्तों आप लोग देख लीजिए इक्कीस और ये आपका हो गया तेईस, इक्कीस और तेईस दोस्तों ये हो गया आपके पास में चौवालीस, इक्कीस और तेईस ये आपका हो गया दोस्तों चौवालीस, ठीक है, फोर्टी फोर। चलिए बनाइए, कहां पर मैच कर रहा है, पहला वाला चेक करते हैं। पंद्रह प्लस सोलह प्लस तेरह, इनका योग ही क्या हो गया दोस्तों, चौवालीस हो गया। पहला ही ऑप्शन मैच कर गया, आगे कोई लॉजिक नहीं लगेगा। B C D is the correct answer. मैं आपको बता रहा हूं पांच प्रतिशत बच्चे भी नहीं कर पाए थे इस प्रश्न को जब एग्जाम में आया था ना। ओवरऑल पूरे इंडिया की मैं बात कर रहा हूं, अगर बीस लाख बच्चे बैठे होंगे ना पेपर देने के लिए, तो उनमें से पांच प्रतिशत बच्चों को भी नहीं आया दोस्तों। ये कंडीशन थी, इसीलिए आप लोग नोट करते हुए चलें। एक तो पता लग रहा हो आप उन प्रश्नों को पढ़ रहे हो या प्रैक्टिस की हो आपने या आपको पढ़ाया गया हो जिसका कोई मतलब ही ना हो, तो फिर वहां पे समय देने का भी क्या मतलब है भाई। पढ़ना है तो वो पढ़ो जो प्रेजेंट टाइम का सिनेरियो बन चुका है, जो एग्जामिनर पूछ रहा है, और आज नहीं पिछले तीन साल से पूछ रहा है ना ऐसे प्रश्न, और ऐसे प्रश्नों में आपको दिक्कत भी आती है। तो आज का पूरा सेशन इसी पे होने वाला है, ठीक है। चलिए अगला देखिए, जैसे ये प्रश्न है तो सबसे पहले तो दिमाग में यही आता है, सबसे पहले दिमाग में क्या आता है कि यार इस नंबर से इस नंबर पे जाने के लिए जो गैप है वो चेक कर लेते हैं, कहीं कोई कॉमन गैप तो नहीं है। जैसे यहाँ पर प्लस छः हो रहा है, यहाँ पर भी प्लस छः हो रहा है, यानी गैप क्या है दोस्तों, सेम है। तो अब मुझे ये चेक करना है कि कहाँ पर गैप सेम हो रहा है। जैसे बयालीस से मैं उनचास पे जाता हूँ तो मुझे यहाँ पर प्लस सेवन मिल रहा है, उनचास से छप्पन पे जाता हूँ तो यहाँ पर प्लस सेवन मिल रहा है। लेकिन जब मैं तेईस से अट्ठाईस पे जाता हूँ तब तो यहाँ पर प्लस पाँच मिल रहा है, लेकिन अट्ठाईस से बारह पे अगर मैं चला जाऊँगा तो मुझे माइनस सोलह करना पड़ेगा। पिचहत्तर से अगर चौवन पे जाऊंगा दोस्तों मैं, ठीक है, तो मुझे माइनस इक्कीस करना पड़ेगा और चौवन और चालीस के बीच में माइनस फोर्टीन करना पड़ेगा। दस और पंद्रह के बीच में प्लस पाँच करना पड़ेगा और पंद्रह और बाईस के बीच में दोस्तों मुझे यहाँ पर प्लस सात करना पड़ेगा। तो कहीं पर भी मैच नहीं किया, सिर्फ यहाँ पर मैच किया कि इन दोनों के बीच का गैप सेम है, इन दोनों के बीच का गैप सेम है। अब कभी-कभी क्या होता है ना दोस्तों, लॉजिक इस प्रकार से भी आ जाता है, ध्यानपूर्वक सुनिएगा। जैसे यहां पर प्लस छः प्लस छः चल रहा है, तो बहुत सारे बच्चे ये लॉजिक लेके चलते हैं कि यहां पर जो गैप होता है ना, जितना दे रखा है उतना ही यहां आना चाहिए, है ना। बहुत सारे लोग ये सोचते हैं लॉजिक लगाते समय कि अगर यहां पर दो नंबर के बीच में प्लस छः और इन दो नंबर के बीच में प्लस छः है तो यहां पर भी हंड्रेड परसेंट दो नंबर के बीच में प्लस छः प्लस छः ढूंढने लगते हैं वो। और जब उनको प्लस सेवन प्लस सेवन दिखता है तो वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार यहां तो प्लस छः प्लस छः, यहां पे प्लस सेवन प्लस सेवन क्यों है, इसका मतलब इस क्वेश्चन में कोई मिस्टेक है, ये क्वेश्चन रॉन्ग है। पर ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये भी एक लॉजिक को रिप्रेजेंट करता है कि यहां पर लॉजिक ये है कि नंबर्स के बीच का गैप यहां पर सेम है तो यहां पर भी नंबर्स के बीच का गैप सेम हो। बात समझ में आ रही है क्या मित्रों? सभी लोग फटाफट से थम्स अप करके बता दें। ये मत सोचना कि यहां छह छह मिला है तो यहां भी छह छह मिलेगा, जी नहीं, यहां सेम मिला है ना तो यहां भी सेम मिल सकता है। छह और छह का गैप मिलता तो बहुत ही कॉमन लॉजिक हो जाता, हर कोई सोच लेता, हर कोई करके आ जाता। लेकिन भाई साहब यहां पर सेम सेम गैप को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, नोट कर लीजिएगा किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, सेम गैप को, सेम डिफरेंस कह सकते हो आप, सेम गैप कह सकते हो, समान अंतर को रिप्रेजेंट कर रहा है। नेक्स्ट आगे देखेंगे, अगला प्रश्न देखिए, बनाओ भाई, यहां तो साफ साफ ही दिख रहा है, मुझे लगता है यहां तो आपको पेन चलाने की भी जरूरत नहीं है, क्यों मित्रों?
चार चौसठ और यहां लिखा हुआ है आठ। कौन बताएगा, कौन बताएगा? जल्दी से बताइए फटाफट से, एकदम गोली की स्पीड से आना चाहिए भाई साहब। साफ साफ दिख रहा है। जब आपको ऐसा हो कि जब आपको तीन नंबर दे रखे हो और उनमें एक नंबर बड़ा हो, बाकी के दो नंबर छोटे हों, तो आपको एक चीज हमेशा याद रखनी है, कोशिश ये करो कि सबसे पहले जो बाकी के जो छोटे नंबर है ना उनका यूज करके बीच वाली संख्या तक पहुंचा जाए। जैसे चार को आठ से गुणा करोगे तो दोस्तों ये बत्तीस बनता है, सही है ना? और बत्तीस को मैं दो से गुणा कर दूं तो ये बन जाएगा चौंसठ, करेक्ट है? तो सेम टू सेम दोस्तों ये लॉजिक यहां भी लग रहा है, सही है? देखिए सातों पंजे पैंतीस, करेक्ट, और पैंतीस का अगर दुगना कर दिया जाए तो ये हो गया आपका सत्तर। पर ये यहां मैच नहीं कर रहा, यहां नहीं कर रहा, यहां नहीं कर रहा, तो आंसर क्या बना? A option is the correct answer, सही है। वेरी गुड, बहुत बढ़िया यार विक्की, बहुत बढ़िया है। नितेश मेहरा, जगदीश शर्मा, सोनी बॉटमेज, <laughs> मोहम्मद साकिर खान, किसी का नाम लेने में अगर मुझसे कोई गलती हो जाए तो भैया क्षमा करना, ठीक है। प्रिया जांगीड़, धनंश्री गायकवाड़, अजय कुमार शर्मा, रजत चौधरी, क्या बात है, दुर्गेश कुमार, शुभदीप महता। चलिए बनाइए, क्या आएगा भाई? हमेशा फोकस ये रखो, जब गैप आपका काफी ज्यादा मिले तो हमेशा फोकस करो छोटे नंबर्स पर। आठ और सोलह का यूज करके क्या अड़तालीस बना सकते हैं? अब सोलह को आठ से गुणा करोगे तो भाई साहब बहुत बड़ा नंबर हो जाएगा, सही है नहीं है? लेकिन सोलह में अगर आप आठ ऐड कर दोगे तो ये बनाएगा चौबीस, और भाई साहब चौबीस का दुगना जो होता है ना वो होता है अड़तालीस, सही है। तो ऐसे ही आप लोग देख लें, छः प्लस बारह ये कितना हो रहा है दोस्तों? अठारह, अठारह इंटू दो छत्तीस। तो बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? हर बार जरूरी नहीं होगा कि यहाँ मल्टीप्लाई ही होंगे, ऐड करके भी आप लोग से जो नंबर बन रहा है उसको आप लोग मल्टीपल में ले सकते हो। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शाबाश। चलिए नेक्स्ट, कॉन्फिडेंस बढ़ता जाएगा धीरे धीरे, जैसे जैसे सेशन में आगे बढ़ते जाएंगे ना, पचास साठ क्वेश्चंस कर लेंगे तो आपको खुद ब खुद समझ में आने लग जाएगा कि एग्जामिनर की साइकोलॉजी क्या है, वो क्या पूछ रहा है। देखिए चार आठ और यहां पे लिखा हुआ है दोस्तों चौबीस, तो आपको समझ में आ गई होगी चीज। आपको ऐसा लग रहा होगा कि यार आठ और चार तो बारह है, आप कहोगे कि आठ और चार जो है ना ये बारह है और बारह का दुगना कर दूं तो ये चौबीस है, सही है कि नहीं? करेक्ट है।
है ना। पर थोड़ा प्रश्न को एक बार पढ़ लेते हैं आंखें खोल के, तो शायद मजा ही आ जाता। जीवन में भाई साहब देखो कुछ भी करो, लेकिन एक बार मैं फिर बोलूंगा, बार बार बोलूंगा, प्रश्न जरूर पढ़ लेना, प्रश्न जरूर पढ़ लेना एग्जाम में, इतना कष्ट तो कर लेना भाई साहब। हो सकता है कि आप लोग घर पे प्रैक्टिस करते हो, एक ही टॉपिक का आपको पता लग रहा हो कि हाँ सब में सेम चीजें चल रही है तो याद रह जाती हैं, लेकिन यहाँ पर पूछा गया है कि कौन सा संबंधित नहीं है। आपसे पूछा गया है कौन सा संबंधित नहीं है। यहाँ जो लॉजिक लग रहा है ये आपको पता लग ही गया, ये बारह, बारह को दो से गुणा किया, ये हो गया चौबीस। अब ये जो लॉजिक है ना, ये दिखना नहीं चाहिए आपको। यहाँ तो दिख रहा है भाई साहब छत्तीस और छः, बयालीस का दुगना चौरासी, सात और बत्तीस हो गया उनतालीस, उनतालीस का दुगना अठहत्तर, चौदह और पाँच उन्नीस, उन्नीस का दुगना अड़तीस। लेकिन भाई साहब इसका मतलब ये वाला रॉन्ग, क्योंकि ये तीनों तो भाई साहब इससे संबंधित हो गए, ये वाला था जिसमें नहीं लग रहा लॉजिक, ठीक है, क्योंकि आप खुद देख लें। चार और छब्बीस दोस्तों हो गया तीस, तीस का दुगना तो साठ होगा, बासठ थोड़ी ना होगा। चलिए अगला चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, बनाइएगा क्या आएगा। सात, तेरह और चौबीस, ज्यादा बड़े नंबर नहीं है, आपके दिमाग में पिक्चर बन सकती है कि अच्छा सात और तेरह प्लस छः, लेकिन तेरह और चौबीस तो प्लस ग्यारह हो रहा है, प्लस छः और प्लस ग्यारह तो मुझे कहीं दिख ही नहीं रहा, इतना तो छोटे छोटे से नंबर दे रखे हैं, इतने बड़े तो नंबर भी नहीं है। आपने मल्टीप्लाई वाला लॉजिक सीख लिया, आपने एडिशन वाला सम करने वाला लॉजिक सीख लिया, अब भाई साहब माइनस वाला भी लॉजिक देख लो। यहाँ पर माइनस वाला लॉजिक चल रहा है। अगर तेरह, इन दो नंबर्स को देखो, ये छोटे नंबर हैं, तेरह में से सात जाएगा तो छः, सही है, और यहाँ पर हो रहा है कि छः को चार से गुणा करोगे ना तो चौबीस। प्रश्न आपने पढ़ लिया है, इससे समानता दर्शाने वाला लॉजिक आपको निकालना है। ये लीजिए खत्म हो गई। सी ऑप्शन को देख लें आप, चौदह में से ग्यारह गए दोस्तों तो ये आपके पास बनेंगे तीन, तीन को जब चार से गुणा करोगे तो ये आएगा बारह, ये आपका आंसर आ गया। करेक्ट है? मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा? सभी लोग फटाफट से थम्स अप करके बता दो कि यस सर मजा आ रहा है। मल्टीप्लाई वाला लॉजिक सीख लिया, एडिशन सीख लिया, सब्ट्रैक्शन सीख लिया, अब चलते हैं आगे। लीजिए पांच दस और आपको दे रखा है दोस्तों बाईस, क्या दे रखा है? पांच दस और दे रखा है बाईस। मैं पहले ही बता देता हूं कि इस प्रश्न को वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लगा लेना, अभी बोल रहा हूं क्योंकि ये वही प्रश्नों में से एक प्रश्न है जो आपको एग्जाम में बहुत परेशान करने वाले हैं।
आपने लॉजिक सीखा कि सर गैप सेम हो, जरूरी थोड़ी है भाई, जरूरी थोड़ी है। यहां पे ऐसा लग रहा है कि पांच का दुगना दस है और फिर दस का दुगना प्लस दो बाईस, तो भाई साहब चार का दुगना तेरह तो नहीं होता, लेकिन सात का दुगना चौदह होता है, लेकिन चौदह का दुगना प्लस दो अट्ठाईस नहीं होता। नौ का दुगना अठारह होता है, अठारह का दुगना तो छत्तीस प्लस दो अड़तीस होना चाहिए था, अट्ठाईस दे रखा है। छह का दुगना बारह तो सही है, बारह का दुगना चौबीस प्लस दो छब्बीस। दोस्तों ये बिल्कुल परफेक्ट आंसर आ रहा है। अब यहां पर सीधा सीधा लॉजिक ये कहा जा रहा है, देखिए कैसे भी लगा सकते हो आप, पर्टिकुलर एक नंबर को पकड़ते सिर्फ पांच का दुगना किया तो अगला नंबर दस मिल रहा है। आप ये भी कह सकते थे कि पांच का चार गुना प्लस दो कर दूं ना तो बाईस बनना चाहिए। तो सेम टू सेम लॉजिक मुझे दिख रहा है कि छः का दुगना तो कर दूं तो वो तो हो गया बारह, और छः का चार गुना प्लस दो करूं तो भाई साहब ये छब्बीस भी बन रहा है। लॉजिक ऐसे भी कह सकते हैं। कहने को और क्या कह सकते हैं, कहने को लॉजिक ये भी कह सकते थे कि पाँच, दस और बाईस दे रखा है, तो कहने को आप ये भी कह सकते थे कि यहाँ मल्टीप्लाई बाय टू है और यहाँ पर मल्टीप्लाई बाय टू प्लस टू है। तो यहाँ पर आप कहने को कह सकते थे कि छः, बारह और छब्बीस जो दे रखा है, तो सेम लॉजिक यहाँ पे लग रहा है मल्टीप्लाई बाय टू। अगले वाले में मल्टीप्लाई बाय टू प्लस टू हो रहा है क्या? जी हाँ, मल्टीप्लाई बाय टू प्लस टू हो रहा है। तो इसका मतलब ये भी बिल्कुल परफेक्ट है, बिल्कुल सही। बात समझ में आ रही है? क्लियर है दोस्तों? ठीक है, ये प्रश्न आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मैं फिर बोल रहा हूं, बार बार बोल रहा हूं, सेम टू सेम यही लॉजिक। अभी अभी अगर कोई बच्चा दिल्ली पुलिस का पेपर देकर आया है, ठीक है, तो मैं उसको बता दूं कि पिछली वाली वैकेंसी में दिल्ली पुलिस के पेपर में ये प्रश्न आया है आपका। चलिए नेक्स्ट आगे देखिए, बनाइए। बीच बीच में मैं आप लोगों के कमेंट्स भी ले लूँगा, आप लोग फोकस करते रहें क्वेश्चंस पे, ठीक है, करिए जब तक, अब तक दो चार के कमेंट ले लेते हैं भाई। आ, सर वर्ल्ड कप दोबारा हो सकता है क्या? शीलू जाहिरा, देखिए वो अपना कर्म कर रहे हैं, है ना, जो होना था हो गया, अगर दोबारा होता है तो भी होने दो, उससे हमारा तो कोई फ़ायदा नहीं है। कुछ भावनाएं ज़रूर जुड़ी हुई हैं देश प्रेम से, है ना, तो बस वही हैं, बाकी और कुछ नहीं है। उसमें अगर आपका कोई विकास हो रहा हो वर्ल्ड कप के दोबारा होने से, तब तो भाई साहब भगवान से प्रार्थनाएं कर लो, या खुद की अप्रोच हो तो अप्रोच कर लो, है ना, सही है नहीं है। बाकी तो मैं तो यही कहूँगा कि अपना समय हमेशा वहाँ दो जहाँ वास्तव में ज़रूरत है आपको, जिससे आपका विकास हो सके, सही है नहीं।
क्योंकि दुनिया में भाई साहब दो ही प्रकार के प्राणी हैं, एक तो वो जो अपने हिसाब से जीते हैं और दूसरों को सिखाते हैं कि तुम भी ऐसे जियो, यानी कि एक तो वो होते हैं जिनमें खुद में दम होता है और वो दुनिया बदलने का भी दम रखते हैं, और दूसरे वो जिनमें खुद में कोई दम नहीं होता लेकिन दूसरों को देखकर इंस्पायर होकर ज़रूर वो उनको फॉलो ज़रूर करने लग जाते हैं। ठीक है, तो आपको डिसाइड करना है कि आपको जीवन भर दूसरों को फॉलो करना है या फिर आप खुद एक एग्जाम्पल बनना चाहते हो दूसरों के लिए। इंपॉर्टेंट है, गहराई वाली बात है, समझना चीज़ों को। ठीक है, करेक्ट है। चलिए देखिएगा इधर 35 और ये बहुत ही सिंपल लॉजिक है। एक परमानेंट लॉजिक तो याद ही रख लो, हमेशा ही याद रख लो, नियरेस्ट स्क्वायर या क्यूब वाला लॉजिक तो जरूर याद रखना है ना, या तो स्क्वायर या फिर क्यूब। वैसे आपसे यहाँ पर पूछा गया कि कौन सा सामान नहीं है, यहाँ पर मैं सीधा सीधा लॉजिक लगा सकता हूँ कि 5 का स्क्वायर 25 होता है, 25 में 7 जोड़ दूं तो ये 32 बनता है, सही है। तो इसी प्रकार आप देख लें कि 9 का स्क्वायर प्लस 7, ये तो मैच नहीं करता। उसने यही बोला था कि कौन सा समान नहीं है, तो भाई साहब पहला वाला ऑप्शन ही मुझे ऐसा लग रहा है कि ये समान नहीं है, बाकी सब तो समान ही है। देख लो 6 का स्क्वायर प्लस 9 करोगे तो 45 आएगा, 4 का स्क्वायर प्लस 12 करोगे तो 28 आएगा, और अगला भी देख लो 7 का स्क्वायर प्लस 3 करोगे तो 52 आएगा। बाकी सब में तो मैच कर रहा है पर यहां पर मैच नहीं करेगा भाई साहब। उसने यही पूछा था कौन सा मैच नहीं करेगा, तो ये मैच नहीं करेगा, ए ऑप्शन। अगला प्रश्न बनाए, बनाइए दोस्तों, जल्दी से बनाइए फटाफट से। 5 36 और 343। एक बच्चा बोल रहा है कि सर बहुत दिन हो गए, शायद काफ़ी टाइम से फॉलो कर रहा होगा वो बच्चा, तो वो बोल रहा है कि सर पहले आप जब क्लासेस लिया करते थे तो उसमें बीच बीच में कभी आप शायरी भी सुनाया करते थे, ठीक है, तो सर क्लास को थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए बीच बीच में शायरी भी हो जाए।
ये अलग ही लेवल पे चल रहा है भाई। <laughs> है, इसको याद है मतलब कम से कम। सुनाएंगे भाई साहब, बिल्कुल सुनाएंगे, ठीक है। आप शेयर करोगे, आप लोग प्यार दोगे तो भाई साहब ये भी करेंगे आपके लिए, ठीक है। समेट लो भाई साहब, समेट लो इन नाजुक पलों को, है कि नहीं? समेट लो इन नाजुक पलों को, न जाने लम्हे वक्त, न जाने <coughs> ये लम्हे कल हो ना हो, सही है कि नहीं? समेट लो इन नाजुक पलों को, न जाने कल ये लम्हे हो ना हो, सही है। चाहे हो भी ये लम्हे, चाहे हो भी ये लम्हे, पर पता नहीं उन पलों में शामिल हम हो ना हो, सही है कि नहीं? इसीलिए जितना हो सके आज में जी लो और बढ़िया से मस्ती से पढ़ लो। चलो बनाओ। पाँच छत्तीस और आगे दे रखा है तीन सौ तियालीस। ईमानदारी से बताना, क्या वास्तव में ऐसा कोई बच्चा है जिसको ये प्रश्न देखते ही ना समझ में आया हो? ये पाँच की पावर एक है जो कि साफ साफ दिख रहा है। छत्तीस को मैं सीधा सीधा लिख सकता हूं कि ये छः की पावर दो है, है ना मित्रों? और भाई साहब ये भी साफ साफ दिख रहा है कि ये सात की पावर तीन है। तो क्या आपको ये नहीं दिख रहा कि इनके अंदर प्लस वन प्लस वन वाला लॉजिक चल रहा है? यानी कि जो नंबर्स दे रखे हैं उसमें पावर एक है, पावर दो है और पावर तीन है और आगे बढ़ते हुए जा रहे हैं, कंसिक्यूटिव नंबर हैं, लगातार नंबर हैं। तो अगर वैसा ही लॉजिक में देखूं तो यहाँ तो नहीं है, यहाँ भी नहीं है, यहाँ चार का स्क्वायर, सॉरी चार की पावर एक, पाँच का स्क्वायर, पाँच की पावर दो, अगला छः की पावर तीन, दो सौ सोलह। परफेक्ट है दोस्तों, आ गया बी ऑप्शन आंसर। चलें नेक्स्ट, आगे चलते हैं। चलिए बनाइए दोस्तों, बनाइए, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अगला प्रश्न मेरे भाइयों और मेरे मित्रों, ठीक है। <laughs> ये प्रश्न जो भी व्यक्ति कर लेगा, ठीक है, देखिए क्योंकि Reasoning जो है ना, आप सभी लोग जानते हो कि ये एक खेल है। किसका? दिमाग का। प्रत्येक व्यक्ति की सोच अलग, प्रत्येक व्यक्ति के सोचने का तरीका अलग, सही है। जो एग्जामिनर की सोच से मैच करता हुआ खेल जाएगा वो बाजी जीत जाएगा। जिसने Reasoning में बढ़िया स्कोर कर लिया उसने अपना सिलेक्शन पक्का कर लिया। ये आज का सिनेरियो हो चुका है, ये आप सभी लोग जानते हो। जिसकी Reasoning बिगड़ गई, खेल बिगड़ गया। ठीक, अब ध्यानपूर्वक देखना इधर, यहां पर ऐसे नंबर आपको दे रखे हैं कि जिनके बीच का अगर मैं गैप निकाल भी लूँ ना, पैंतीस दूनी होता है सत्तर। यहां पर साफ साफ मुझे ऐसा दिख रहा है कि सड़सठ और पैंतीस का जो डिफरेंस है, ठीक है, वो लगभग जो है बत्तीस के आस, ये बत्तीस का डिफरेंस आ रहा है, और यहां पर अगर मैं देखूं तो चौदह का डिफरेंस आ रहा है। न तो यहां कम हो रही वैल्यू, यहां गैप बहुत ज्यादा है। यहां पर अगर आप देख लें दोस्तों तो यहां पर भी बत्तीस का गैप नहीं है और ना यहां पर गैप है। भाई यहां बत्तीस का गैप था दो नंबर्स के बीच में, तो गैप वाला सिस्टम तो खत्म पिक्चर, भाई गैप से तो नहीं हो रहा, सही है। अब यहां पर देखना वास्तविकता में कि एग्जामिनर या एग्जाम में दिए हुए लॉजिक इंपॉर्टेंट क्यों होते हैं। वेरी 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 इंपॉर्टेंट अगर मैंने इस प्रश्न पे लगाया है तो उसके पीछे का रीजन ये है कि हर बार आपको एक डिफरेंट लॉजिक यहां पर देखने को मिल रहा है मेरी तरफ से, क्योंकि ये सारे प्रीवियस ईयर आए हुए एग्जाम के क्वेश्चन है। अगर एग्जामिनर ठान लेता है ना कि भाई साहब इनका पेन हिलना नहीं चाहिए, इनका समय बर्बाद करना है मुझे, अगर एग्जामिनर ठान ले कि भाई साहब इनको Reasoning के ऐसे प्रश्न उठाकर देने हैं कि इनसे पेन तो चलाएं ये, लेकिन इनका दिमाग चले ही ना, ठीक है, तो यूं समझ लेना कि उन प्रश्नों में ज्यादा समय अपन को नहीं लगाना है, अपन को तुरंत आगे बढ़ जाना है। आईक्यू बेस्ड प्रश्न होते हैं, दिमाग कभी लगता है कभी नहीं लगता है। अब मेरी बात सुन लेना इधर पर बहुत गौर से ध्यानपूर्वक। Reasoning में हो सकता है कि आपने ऐसे प्रश्नों की एक हजार बार प्रैक्टिस करी हो, पर ईगो लेके कभी भी एग्जाम हॉल में मत बैठना। ईगो क्या कि यार मैंने तो ऐसे प्रश्नों की एक हजार बार प्रैक्टिस करी है, अरे ये प्रश्न कैसे सोल्व नहीं होगा, मैं लगाऊंगा दिमाग। आप दिमाग लगाओ पर अपनी समय की बर्बादी एग्जाम हॉल में मत करना। अगर क्लिक हो रहा है दस से पंद्रह सेकंड, बीस सेकंड में अगर क्लिक हो रहा है तो भाई साहब रुको आप, अदरवाइज आगे बढ़ जाओ, निकल लो अगले प्रश्न पे। ठीक है, क्लियर है। अब ये प्रश्न देखना कितना इंपॉर्टेंट है। यहां पर जो लॉजिक चल रहा है, हालांकि दो नंबर से तीसरा नंबर जरूर बन रहा है, लेकिन इस बार इनकी डिजिट्स का यूज किया हुआ है। ये सड़सठ लिखा हुआ है, ये पैंतीस लिखा हुआ है, तो इनकी जो डिजिट्स है ना सड़सठ और पैंतीस की, छः सात, तीन और पाँच, जब इनको जोड़ोगे तो इसका सम कितना बनेगा दोस्तों, इक्कीस। ये देखिए तेरह, तेरह और आठ कितना हो गया दोस्तों, इक्कीस हो गया। अब आपको लगता है कि आपके दिमाग में ये चीज़ आ सकती है, ये तभी आ सकती है जब आपने पहले भी कभी प्रैक्टिस करी हो। बिना प्रैक्टिस के या बिना देखे हुए प्रश्न के आप कभी भी इस प्रश्न को नहीं कर सकते। उनतीस लिखा हुआ है, सैंतालीस लिखा हुआ है, ठीक है। तो देखना भाई साहब यहाँ पे दो और नौ ग्यारह, चार और सात ये भी ग्यारह, ग्यारह प्लस ग्यारह दोस्तों कितना हो रहा है, ये हो रहा है बाईस, ठीक है। तो ये आपका लॉजिक बैठ गया, आगे चेक करने की जरूरत नहीं है। बात समझ में आ रही है? बात आ रही है समझ में? सभी बच्चे दिल से लाइक करके एक बार शेयर कर दें दोस्तों कि यस सर बिल्कुल समझ में आ रही है, ठीक है। इसीलिए एग्जाम के आए हुए प्रश्न इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और वो सबसे ज़्यादा जो दोस्तों है ना, आप लोग इनकी प्रैक्टिस करो तो ज़्यादा बेटर है। मैं तो कहें सिंपल सा सीधा मैं बोलूँगा, आप पिछले पंद्रह साल पुराने पेपर को अगर आप सोल्व कर रहे हो या दस साल पुराने पेपर्स भी सोल्व कर रहे हो, कोई मतलब नहीं। आप इक्कीस, बाईस, तेईस में आए हुए जो पेपर्स हैं उनको सोल्व कर लें, वो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि सिनेरियो बदल चुका है, पूछने का तरीका बदल चुका है एग्जामिनर का। लीजिए बनाइए, साफ साफ दिख रहा है, दिख रहा है, कॉमन लॉजिक है ये तो। अब आपको याद भी हो गए होंगे इतनी बार जो एग्जाम में आया है कि ये जो दो नंबर हैं, ठीक है, इन नंबर को पहले हमेशा कोशिश करो कि इन दो नंबर से क्या इसके करीब पहुंचा जा सकता है। जैसे बारह आठे होता है छियानवे, सही है, और बारह में अगर मैं आठ जोड़ दूं तो वो होता है बीस, छियानवे और बीस का योग कर दूं तो दोस्तों ये होता है एक सौ सोलह, सही है, क्लियर है। यानी एक बार मल्टीप्लाई कर, इन दोनों नंबर से मल्टीप्लाई करके जो वैल्यू बनी, इन दोनों को प्लस करने के बाद जो वैल्यू बनी उनको आपस में ऐड कर रखा है। तो ऐसे ही सोलह छिकी छियानवे और सोलह और छः जो होते हैं दोस्तों वो होते हैं आपके पास में बाईस, छियानवे और बाईस दोस्तों आपका हो गया एक सौ बारह, सही है। क्या हुआ एक सौ बारह? ये कितना हो रहा है आपके पास में आठ, ये हो रहा है आपके पास में ग्यारह, एक सौ अट्ठारह हो गया यार ये तो। तो इसका मतलब ये लॉजिक तो नहीं है। चलिए आगे चलते हैं, चौबीस इंटू बारह करते हैं, चलिए चौबीस इंटू बारह करोगे या इकाई के अंक से करके देख लो, ठीक है। चार दूनी आठ, इकाई का अंक इनका कितना आएगा, आठ आएगा, ठीक है। इनको जोड़ेंगे तो बनता है छः, आठ में छः जोड़ेंगे तो चौदह आना चाहिए, ना कि दो सौ छः में आएगा, ये भी रॉन्ग है। हमेशा यूनिट प्लेस चलना चाहिए दिमाग में, ठीक है। छः चौका कितना हो गया, चौबीस, तो इकाई का अंक तो चार मिल गया। छः और चार कितना होता है, दस, यानी कि जीरो। अब जीरो को चार में जोड़ोगे तो इकाई का अंक चार आना चाहिए, पर यहाँ पे कितना आ रहा है, आठ, ये भी नहीं है। फिर इसको करो, ग्यारह दूनी बाईस, दो सौ बीस तो ये हो गया। दो सौ बीस में दोस्तों आप लोग इकतीस जोड़ दोगे तो बिल्कुल दो सौ इक्यावन आपका आंसर आ जाएगा। कौन सा, D option is the correct answer, और कोई भी मैच नहीं कर रहा। तो हमेशा जब प्रोसेस आपको समझ में आ गया तो फिर यूनिट डिजिट मेथड यूज करो ताकि फास्ट हो सके चीजें। चलिए बनाइए, क्या आएगा दोस्तों। चलो ये लॉजिक भी देख लो सिंपल सा। यहाँ पे साफ साफ दिख रहा है कि ये इसका आधा हो रहा है, एक सौ चौहत्तर का आधा कितना होता है, सत्यासी, और सत्यासी में अगर तीन का भाग लगा देंगे तो हो जाएगा उनतीस। तो ये हो रहा है divide by two divide by three. अब डिवाइड बाय टू तो यहाँ समझ में आया, सही है, पर डिवाइड बाय थ्री समझ में नहीं आया यहाँ पे। डिवाइड बाय टू देन कर लो डिवाइड बाय थ्री, ठीक है, तो ये आपका आंसर आ गया। B option is the correct answer. चलिए नेक्स्ट बनाइए दोस्तों, क्या आएगा। एक बच्चा बोल रहा है कि सर समय, सर मेरा समय ही खराब चल रहा है। अरे मेरे भाई, समय कभी अच्छा होता नहीं है, उसको अच्छा बनाना पड़ता है अपने कर्मों से, ये बात ध्यान रख लेना है, क्योंकि किस्मत तो उनकी भी होती है जिनके हाथ नहीं होते, ठीक है ना, जिनके हाथ नहीं होते, लकीरें नहीं होती ना, तो किस्मत तो उनकी भी होती है। तो इस गलतफहमी में मत रहो, सभी लोग दिल से लाइक कर दें।
क्लास सही से चल नहीं रहा, क्या दिक्कत आ रही है? हाँ मित्रों चेक कर लेता हूँ मैं एक बार। सही है, बढ़िया चल रही है यार एकदम, कोई दिक्कत नहीं है। रिफ्रेश कर लो एक बार आप। चलिए बनाइए, क्या आएगा मित्रों? भाई नियरेस्ट स्क्वायर नियरेस्ट क्यूब तो सिखाई है आपको, तो कहाँ दिक्कत आ रही है? दिख रहा है ना साफ साफ लॉजिक। देखिए दो का क्यूब आठ और सात का स्क्वायर, दो का क्यूब और सात का स्क्वायर कर दें, उनचास प्लस आठ दोस्तों सत्तावन हो जाएगा। तो ऐसा ही लॉजिक ढूंढ लें हम कहाँ पर है, ठीक है। चार का क्यूब चौंसठ, चौंसठ में नौ जोड़ेंगे तो ज़्यादा होगी वैल्यू, सॉरी स्क्वायर करेंगे तो ज़्यादा ही बनेगा, ठीक है। पाँच का क्यूब 125 और दो का स्क्वायर चार, एक सौ पच्चीस प्लस चार एक सौ उनतीस, ये हो गया। आगे चलिए नौ इक्कीस और एक सौ चौबीस, थोड़ी सी स्पीड भी रखिए, अगर आपको चीज़ें समझ में आ रही हैं अच्छे से तो थोड़ी सी स्पीड रख सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं है। चलो बनाओ, क्या आएगा दोस्तों? अब भाई साहब सीधा सा खेल है कि गैप अगर आपको बहुत ज़्यादा दिखे, देखिए इसके बीच में बहुत ज़्यादा गैप है, इसके बीच में गैप थोड़ा कम है, तो कोशिश ये करो कि पहले वाले नंबर से दूसरा वाला नंबर बनाया जाए। मैं फिर बोल रहा हूँ, रिपीट कर रहा हूँ, अगर आपको नंबर्स के बीच का जो गैप है वो बहुत ज़्यादा मिले, जैसे यहाँ पे बहुत कम मिल रहा है, यहाँ बहुत ज़्यादा है, तो आपको क्या कोशिश करनी है कि किसी एक नंबर को पकड़ के उससे दूसरा नंबर बनाया जाए। जैसे नौ दूनी अठारह, अठारह में तीन जोड़ेंगे दोस्तों तो इक्कीस बनेगा, सही है। नौ दूनी अठारह, अठारह में तीन जोड़ा तो कितना बना दोस्तों, इक्कीस बना, सही है। अब आप इस वाले दूसरे वाले नंबर से तीसरा वाला नंबर बनाइए, 124 तक जाइए आप, 21 पंजे होता है दोस्तों 105, सही है, 21 पंजे 105 और 21 छिंग अगर कर दें, ठीक है, एक सौ छब्बीस तो हो जाएगा, पर ये तो आगे बहुत, फिर आगे जाना पड़ेगा हमें। चलो करके देख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। इक्कीस इंटू छः दोस्तों होता है एक सौ छब्बीस, एक सौ छब्बीस में से दो को माइनस करेंगे ना तब जाके बनेगा एक सौ चौबीस। हो सकता है पाँच से भी हो जाए, मैं फिलहाल बस ऐसे लिख रहा हूँ, ठीक है भाई। ये मैंने इसके बीच का गैप निकाला, नौ दूनी अठारह, अठारह प्लस तीन इक्कीस, और इक्कीस छिंग दोस्तों एक सौ छब्बीस माइनस दो ये हो रहा है एक सौ चौबीस, ठीक है। मैंने लिखा है अभी, हो सकता है कि पाँच वाले से भी बन जाए, इक्कीस पंजे एक सौ पाँच प्लस उन्नीस करना पड़े फिर अपने को, ठीक है। चलिए चेक करते हैं।
चौदह दूनी अट्ठाईस, चलो ये तो नहीं होगा। फिर आगे पाँच दूनी दस प्लस छः, सत्रह दूनी चौंतीस प्लस तीन, बिल्कुल लास्ट वाला देखिए, डी ऑप्शन देखिए एक बार, डी ऑप्शन देखिए, सत्रह दूनी चौंतीस प्लस तीन दोस्तों सैंतीस, और सैंतीस इंटू छः माइनस दो कर दूं तो सात छंग बयालीस, दो, दो माइनस दो जीरो, बिल्कुल भाई साहब हंड्रेड परसेंट दो सौ बीस आ रहा है, यही आपका आंसर है। देखिए मज़ा आया कि नहीं आया? मज़ा आया प्रश्न के अंदर। अब कैसे माइंड में कैसे क्लिक होता है? क्लिक इस प्रकार से होता है कि भाई साहब चीज़ें याद रखनी पड़ेंगी। जो मैं बोल रहा हूं अगर आपको किसी को लिखना हो तो लिख भी सकते हो प्रैक्टिस करते हुए कि दो नंबर्स के बीच में गैप ज़्यादा मिला तो हमने टारगेट किसको किया, पहले वाले से दूसरा बनाया, पहले वाले से कभी-कभी तीसरा भी बनेगा, पहले वाले से दूसरा बनाओ और दूसरे से तीसरा बनाओ, कॉमन लॉजिक है, नोट कर लो, याद रख लो, ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट आगे चलते हैं दोस्तों, पांच और आठ दे रखा है और भाई साहब मुझे बनाना है उससे सौ, ठीक है। अब ऐसे तो पच्चीस चौक सौ होता है, पांच का स्क्वायर अगर मैं कर दूं, पांच का स्क्वायर होता है पच्चीस, और पच्चीस को चार से गुणा करूं अगर मैं, तो चार तो तब बनेगा जब आठ में दो का भाग लगाओगे, तो ये बनेगा आपके पास में पच्चीस इंटू चार, तब जाके बनेगा भाई साहब सौ, क्योंकि दो नंबर छोटे यही थे, बड़ी संख्या ये थी। तो सेम टू सेम लॉजिक में यहां पर देखता हूं, सात का स्क्वायर होता है उनचास, उनचास का दुगना कर दूंगा तो भाई साहब अट्ठानवे आना चाहिए। फिर आगे सोलह इंटू दस एक सौ साठ होना चाहिए, तीन का स्क्वायर नौ और आठ हो गया दोस्तों, सी ऑप्शन ही है। तीन का स्क्वायर इंटू सोलह का आधा, तो नौ इंटू आठ, नौ आठ बहत्तर, ये आपका आंसर, ये क्रॉस करो, सिंपल सी चीज़ है, क्लिक कर गया माइंड में। नेक्स्ट आगे चलिए, बनाओ सर एक शायरी। अरे भाई साहब बिल्कुल सुनाएंगे, आप पढ़ो तो सही, अभी तो प्रोसेस चालू हुआ है, कार्यक्रम चालू हुआ है, सही है नहीं है? काहे जीवन में इतना टेंशन लेते हैं? मतलब आपको जिसने भी ये प्रश्न किया ना कि मोटिवेशन, इसका मतलब है कि इनके सपने खोखले हैं भाई साहब। पर ठीक है यार, जैसे भी हैं जिसके भी हैं, अपने अपने, सही है नहीं? वरना जिसके अंदर आग होती है ना, जिसके सपने बहुत बड़े होते हैं, जिसने टारगेट फिक्स किया होता है कि बस यार पढ़ के फटाफट से सिलेक्शन ले लेना है, ठीक है, तो वो उसको बार बार मोटिवेशन की वैसे ज़रूरत पड़ती नहीं है।
पर वही है ना, हकीम सुना है, हकीम जब कोई चीज़ खराब होती है तो हम हकीम के पास जाते हैं, ठीक है ना। तो यूँ समझ लो कि मैं वो हकीम हूँ, पर हौसला तो आपको रखना पड़ेगा भाई साहब, <laughs> ठीक है, हौसले तो आपको जगाने पड़ेंगे अपने अंदर से। तो सुनाता हूँ आपको इसी पे, हकीम वाली बात पे। हौसले भी किसी हकीम से कम नहीं होते, हौसले भी किसी हकीम से कम नहीं होते भाई साहब, सुनिएगा गौर फरमा के, हौसले किसी हकीम से कम नहीं होते। हर तकलीफ में, हर तकलीफ में दवा का काम करते हैं। चलिए बनाइए। <coughs> सोलह चौबीस तीस क्या आएगा? अरे भैया अंकित पानी पिला दो यार। चलो बनाओ भाई, क्या आएगा? नहीं आया, आना चाहिए था यार भैया, ये तो आना चाहिए था ना। क्यों, क्या कहते हो? ध्यानपूर्वक देखना। मैं तो कह रहा हूँ कुछ ना ही समझ में आए जीवन में, पर इतना तो फिर भी समझ में आ रहा है कि सोलह का डेढ़ गुना है यार। गैप तो हालांकि मैं समझ गया कम ही था, तो आपने सबसे पहले गैप का ही सोचा होगा कि हाँ यार यहाँ पे आठ का गैप है, यहाँ पे छः का गैप है, तो सबसे पहले ये देख लूँ कि आठ और छः का गैप कहाँ पर है, ठीक है भाई। यहाँ पे आपको ऐसा लगा होगा कि ये आठ का गैप है और यहाँ पर छः का गैप है, पहले ये चेक कर लूँ। तो फिर आपको यहाँ पे समझ में आया कि यार यहाँ तो प्लस नौ और फिर आगे जाएँ तो तो और ज़्यादा हो गया, प्लस के अठारह का गैप हो गया, तो हम्म सही है, करेक्ट है। फिर नीचे देखा आपने कि प्लस सात और फिर अगला देखा आपने तो प्लस सत्रह, बाईस और बत्तीस में देखा तो प्लस दस और यहाँ प्लस आठ। फिर आपने नीचे देखा भाई साहब यहाँ पे प्लस बीस और यहाँ पे प्लस पंद्रह। अब आपके दिमाग में कहीं ना कहीं ये जरूर पिक्चर बनी होगी कि यार यहाँ पर जो है ना गैप के बाद का जो गैप आ रहा है वो प्लस दो का है। तो भाई साहब यहाँ पर गैप के बाद का जो गैप है ना यहाँ पर भी प्लस दो का है, कौन से में, सी वाले ऑप्शन के अंदर। आठ और छः का डिफरेंस दो है, तो आठ दस और आठ का डिफरेंस भी दो है। आपके दिमाग में ये पिक्चर जरूर आई होगी, आई या नहीं आई? आई या नहीं आई मुझे बता दो पहले तो। आई है पिक्चर? जिस किसी के भी दिमाग में ये पिक्चर आई है ना वो बिल्कुल रॉन्ग है, पहले ही बता दूं भाई साहब।
इस प्रकार का लॉजिक तो आप तब भी नहीं लगाओगे जब आपको प्रश्न ना आ रहा हो। <laughs> ध्यान रख लेना, अगर किसी किताब में कहीं दिख रहा हो या किसी टीचर ने बताया हो ना, तो भाई साहब तुरंत छोड़ देना उस व्यक्ति को और उस किताब को भी। अगर आपके दिमाग में ये पिक्चर आ रही है कि मैं भाई साहब यहाँ पे गैप निकालूं, यहाँ पे गैप निकालूं, उससे जो दो नंबर आए मैं फिर उसका गैप चेक करूं, ठीक है, करेक्ट है, और वो मुझे कहीं पर दिख जाए, अगर प्रश्न ना आए ना, मैं कह रहा हूं तब भी मत लगाना ये लॉजिक, ऐसा कोई लॉजिक नहीं होगा। कब? जब आप लोग इस तरीके के प्रश्न कर रहे होंगे, ठीक है। अब देखिएगा यहां पर ये मल्टीप्लाई में अगर देखें तो ये इसका डेढ़ गुना है भाई साहब, देख लो ये क्या है, डेढ़ गुना, सही है नहीं है? सोलह, सोलह एकम सोलह और सोलह का आधा यानी कि पॉइंट फाइव जीरो यानी डेढ़ गुना, वन पॉइंट पाँच से गुणा कर दें, डेढ़ गुना कर दें इसका, तो ये डेफिनेटली क्या बनेगा, चौबीस। लेकिन भाई साहब यहां पे डेढ़ गुना नहीं हो रहा है, ये चौबीस एकम चौबीस, अब चौबीस का आधा थोड़ी ना है, बारह थोड़ी जोड़ रहे हो आप, तो छह जोड़ रहे हो, यानी इस पांच जीरो वन पॉइंट पचास का भी आपको फिर क्या करना, इस पचास का भी क्या करना पड़ेगा, आधा करना पड़ेगा। ध्यानपूर्वक देखना क्या लॉजिक लगा रहा हूं मैं भाई। सोलह का डेढ़ गुना आपका चौबीस है, सोलह एकम सोलह, सोलह का आधा होता है आठ, आठ और सोलह को जोड़ते हैं तो चौबीस आता है, यानी एक बार तो पूरा सोलह और ये पॉइंट पचास यानी आधा और किया है हमने। लेकिन यहां पर ठीक है चौबीस एकम चौबीस, एक तो पूरा ले रहे हो, पर फिर चौबीस का आधा थोड़ी ले रहे हो, पॉइंट पचास थोड़ी ले रहे हो, उसका भी आधा ले रहे हो आप, यानी कि पॉइंट पच्चीस, यानी एक चौथाई हिस्सा ले रहे हो आप। चौबीस का एक चौथाई हिस्सा होता है छह, यहां पर ये गैप चल रहा है। आप तो बस ये लॉजिक ढूंढ लो कि ये लॉजिक कहीं पर हो सकता है क्या, बिल्कुल हो सकता है भाई साहब, साफ साफ दिख रहा है मुझे डी ऑप्शन के अंदर। ये देख लीजिए आप कितना बेहतरीन प्रश्न है। चालीस, अगला दिया था साठ, अगला दिया था पिचहत्तर, तो आप खुद देख लो, चालीस एकम चालीस, चालीस का आधा बीस, तो चालीस में बीस जोड़ा हो गया साठ, यानी डेढ़ गुना। अब इसी प्रकार से साठ एकम साठ, सही है। अब साठ का चौथाई, यहाँ पे चौबीस का चौथाई हिस्सा लिया था यानी पॉइंट पच्चीस भाग लिया था यानी कि छह, तो यहाँ पर साठ का चौथा हिस्सा यानी कि होता है पंद्रह, तो बिल्कुल सही लॉजिक बन गया भाई साहब यहाँ पे। इंटू वन पॉइंट टू फाइव चल रहा है डी ऑप्शन के अंदर। मजा आया कि नहीं आया?
मजा आया कि नहीं आया? जल्दी बता दो फटाफट से, थम्स अप करके बता दो तुरंत प्रभाव से। आनंद आया कि नहीं आया भाई साहब? हैं, जल्दी से बता दो, बेहतरीन लॉजिक लगा कि नहीं लगा? यहाँ चल रहा है पॉइंट फाइव जीरो, यहाँ चल रहा है पॉइंट टू फाइव वन के साथ। चलिए भैया नेक्स्ट आगे देखिए, अब आएंगे असली मजेदार प्रश्न। तो अभी तो पिक्चर चालू हुई है। अब आपको ये लग रहे होंगे सर ये प्रश्न किताबों में क्यों नहीं दिखते? किताबों में अगर ये प्रश्न दिखने लग जाएंगे ना तो वो किताबें भाई साहब बिकनी बंद हो जाएंगी, इसलिए नहीं दिखते आपको। लेकिन हाँ, जिन किताबों में प्रीवियस ईयर पेपर के सेट के नाम से अगर आपको दिख जाए तो दिख जाए, वरना आपको क्या लगता है कि जब एग्जामिनर क्वेश्चन देता है उसके बाद वो आंसर ही देता है, है ना, सॉल्यूशन थोड़ी देता है। एक बात बताओ, एग्जामिनर एग्जाम लेता है, उसके कुछ दिन बाद में वो आंसर की देता है, उस पर हम लोग क्या लगाते हैं? अगर हमें लगता है कि क्वेश्चन में डाउट लगता है तो हम ऑब्जेक्शन लगाते हैं, पर एग्जामिनर ने तो सही आंसर दिया हुआ होता है। क्यों? क्योंकि एग्जामिनर ने सोल्व किया हुआ होता है, उसको पता होता है कि हाँ यार मैंने ये लॉजिक लगा के दिया है। अब बच्चा अगर सोच पाया तो ठीक है, नहीं सोच पाया तो फिर वो तो ऑब्जेक्शन लगाएगा, तब भी रॉन्ग रहेगा उसका। बात समझ में आ रही है? <laughs> चलिए नेक्स्ट आगे चलते हैं। बनाओ भाई बनाओ, <clears throat> क्या आएगा? साफ साफ दिख रहा है यार, सोचना ही नहीं है दोस्तों, ये तो आप कर लोगे तुरंत ही। हैं, दिख रहा है क्या? सारे के सारे ऑल आर प्राइम नंबर्स, सभी के सभी क्या है? प्राइम नंबर हैं, सभी के सभी प्राइम नंबर हैं, अर्थात अभाज्य संख्याएं हैं भाई साहब। ये सारे के सारे क्या हैं? अभाज्य संख्या, सही है कि नहीं? तो ऐसा देख लो जिसमें सारी अभाज्य संख्या हो। 91 भाई साहब अभाज्य संख्या नहीं है, 7 का भी भाग लगता है, 13 का भी भाग लगता है। 93 में तो 3 का भाग लग रहा है, सत्यासी में भी 3 का भाग लग जाएगा, 29 में किसी का भाग नहीं लगेगा, 53 में भी नहीं लगेगा, 19 में भी नहीं लगेगा। यही आंसर है, all are prime numbers, D option is the correct answer. Next आगे देखेंगे दोस्तों, फटाफट से तुरंत आगे देखिएगा क्या बनने वाला है। चलो बनाओ। अब यहां पर आपको ऐसा लगा प्रश्न कि ये 45 है, ये उनचास है, ये 47 है, गैप ज़्यादा है नहीं, 45 से 47 प्लस दो, 47 से उनचास प्लस दो, आपके दिमाग में ऐसी चीज़ आ सकती है, ठीक है ना, करेक्ट है। तो आप सोच के देख लो कि आप कर पा रहे हो।
अरे अभी कहाँ चल दी है, अभी तो कार्यक्रम चालू हुआ है भैया, अभी इतनी जल्दी थक गए। अब बस अब बताओ ये, अब बताओ इन, इन लोगों को जरूरत पड़ती है मोटिवेशन की। ये लोग वो हैं जो भागते रहेंगे जिंदगी भर। इनको वो दिखाओ दो प्लस दो चार होता है, चार प्लस दो छः होता है, ये इनको वो वाले लॉजिक्स चाहिए। हो सकता है ये बिगिनियर हो, पर भैया फिर बहुत समय लगने वाला है। फिर आपको इसका मतलब ज़रूरत है अपना बेस स्ट्रॉन्ग करने की, फाउंडेशन पहले स्ट्रॉन्ग करने की, है ना। नींव जब तक स्ट्रॉन्ग नहीं होगी बिल्डिंग खड़ी नहीं होगी ना, नींव कमजोर है तो फिर सब कमजोर है। अब ये प्रश्न तुम कर दो बस, अगर तुमने ये कर दिया तो बस मजा आ जाएगा आज वास्तव में कि हाँ यार मतलब जीवन सफल हो जाएगा मेरा भी और आपका भी। क्या बात है। देखिए मोहम्मद साकिर खान ने सबसे पहले आंसर दिया है बी ऑप्शन, ठीक है। मोहम्मद साकिर खान नामक जो व्यक्ति हैं इन्होंने आंसर दिया है बी ऑप्शन। मधु चोपड़ा ने दिया है सी ऑप्शन। <laughs> चलो बनाओ यार, ये सौ सेट वाली बुक इसीलिए बनाई थी मैंने। मैं चाहता तो थ्योरी बुक बना सकता था, पर मुझे पता था कि थ्योरी तो मैं वैसे भी पढ़ाता ही हूँ, पढ़ा ही रहा हूँ, है ना। आपको ज़रूरत है प्रैक्टिस की, तो प्रैक्टिस के लिए आप ये वाली बुक ले सकते हैं। हाईली रिकमेंडेड करूँगा मैं। आप चाहे पाँच सौ हज़ार रुपये वैसे ही वेस्ट कर दो, वो अलग बात है, लेकिन भाई साहब पता से पानी पतासे के पैसे बचा के ये ज़रूर ले लेना, है ना। <laughs> ये आपका जीवन बदल देगी, आपका कम से कम आपको इतना सिखा देगी कि हाँ यार आप Reasoning में मतलब नॉलेजेबल हो गए, अब आपके सामने क्वेश्चन रख दीजिए, आप डरोगे नहीं बस। चलो देखिए इधर, लॉजिक ना लगे <laughs> जब लॉजिक ना लगे, याद रखना आज की एक एक चीज़, एक एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर लॉजिक ना लगे, नियरेस्ट स्क्वायर नियरेस्ट क्यूब वाले लॉजिक भी ना लगे हैं, तो सबसे पहला आपको एक लॉजिक सिखाया था, याद है? आते ही सबसे पहले 2022 cgl टायर 1 का एक लॉजिक मैंने सिखाया कि कम से कम कुछ ना लगे ना तो इतना तो इतना तो कष्ट करना कि तीनों संख्याओं को जोड़ के जो नंबर बन रहा हो ना वो एक बार चेक कर लेना, कहीं पर किन्हीं तीनों संख्याओं का योग करके वो नंबर तो कहीं नहीं बन रहा। ठीक है, ठीक है, इतना तो आप तो भाई साहब करना ही पड़ेगा आपको, और इससे बाहर कुछ नहीं जाने वाला। ये जितने लॉजिक्स मैंने आपको आज यहाँ सिखा दिए ना, यूँ समझ लो यही हैं, इससे बाहर कुछ भी नहीं है। ये इंपॉर्टेंट लॉजिक है। अब बताओ ये प्रश्न कहाँ पे आया? ये प्रश्न अभी अभी आया है तुम्हारे फिर से 2023 का सी ए, वो 2022 के में आया था। अब वही प्रश्न और उसी टाइप का लॉजिक 2023 के सीएचएसएल के जो पहला पेपर होता है उसका, उसमें रिपीट हो गया लॉजिक। बताओ बात समझ में आई? ये लो, क्या दे रखा था, 45 प्लस उनचास, तो घुमा फिरा के प्रश्न वही आते हैं। प्रीवियस ईयर पेपर के क्वेश्चंस इसीलिए कहता हूं कि इंपॉर्टेंट होते हैं, बार बार कह रहा हूं तो समझ जाओ फिर। अब ये उनचास है, ये 45 है, ये 47 है, ठीक है। 45 45 90 और 135 तक तो पहुंच गए। उसके बाद 4 और 2 6, ठीक है, करेक्ट है। 135 और 6 दोस्तों हो गया आपके पास 141, <coughs> ठीक है। बी ऑप्शन आपने बोला था आंसर, चेक कर लेता हूँ। 35 प्लस 59 प्लस 47, सही है। 9 और 5 14 और 7 हो गए 21 का 1, 2 लगेंगे हासिल के। 6 और 5 11 और 12 13 14, बिल्कुल 141 आ रहा है, आपका आंसर आ चुका है भाई साहब। B option is the correct answer. मज़ा आया? करेक्ट है, मज़ा आया कि नहीं आया? चलिए नेक्स्ट, अगला प्रश्न देखिए। अब देखिए यहाँ पर कितना सिंपल सा है, डायरेक्टली देखते ही पता लग रहा है कि यहाँ पर प्लस तेईस चल रहा है, यहाँ भी प्लस तेईस चल रहा है, दोनों में सेम है, ठीक है, करेक्ट है, सेम गैप है। यहाँ पर गैप बहुत ज़्यादा है, यहाँ पर देखिए तो 60 70 80 यानी कि 23, और फिर अगर यहाँ पर देखें तो 18 और 5 23, ये आपका आंसर है। 23 23, गैप भी सेम है, 23 23। अच्छा उसने पूछा था कौन सा मैच नहीं करता, कौन सा मैच नहीं करता, तो फिर तो ये आंसर आ जाएगा। देखो ये तो मैच कर रहा है, ये तो मैच कर ही रहा है आपका। तिरसठ के बाद तिहत्तर तिरासी, बिल्कुल यहाँ भी तेईस और चौदह और नौ बिल्कुल तेईस, यहाँ भी मैच कर रहे हैं। यहाँ भी देखें तो तेईस तेईस मैच कर रहा है, यहाँ पे मैच नहीं कर रहा, ये आ जाएगा भाई साहब। डी ऑप्शन इसका आंसर होगा, क्योंकि प्रश्न वहां पे जरूर पढ़ लेना, उसने पूछा है कौन सा साझा नहीं करता है, तो डी वाला साझा नहीं करता है, बाकी सब साझा करेंगे। अगला देखिएगा दोस्तों, अरे चलो लॉजिक देखते हैं इसका, टिक कैसे कर दिया, सोल्व कर रहा था क्या, लग रहा था इस पे टिक लग रहा था, अच्छा ठीक, हमारे अंकित भैया भी पढ़ाई करते हैं ना। चलो बनाओ। देखिए दोस्तों <clears throat> यहाँ पर क्या लॉजिक है, अब आपको दिख गया यहाँ पर कि 319 और 377 के बीच का गैप देखा जाए तो कम गैप है, भाई ऑब्वियस सी बात है 300 वाली लाइन में चल रहा है। परंतु यहां पर जैसे ही आपने देखा 29 और 319 गैप बहुत ज्यादा मिला। अब 29 को अगर मैं 10 से गुणा करूं ना तो लगभग 290 होता है। अब 290 में अगर 29 जोड़ दूं तो 319 होता है, इसका मतलब ये हो रहा है मल्टीप्लाई बाय 11।
और इकाई का अंक अगर मान लो नौ है और उससे सात बनाना है तो नौ तिया सत्ताईस, यानी इसका मतलब ये चल रहा है इंटू तेरह। ठीक है, आपको सिखाई दिया मैंने यार, जब आपको गैप उटपटांग सा दिखे, यहाँ गैप कम है यहाँ गैप ज़्यादा है, तो आपको कोशिश क्या करनी है, पहले वाले नंबर से दूसरा नंबर बनाओ, और ये भी हो सकता है कि पहले वाले नंबर से तीसरा वाला नंबर बन रहा हो, जो कि साफ साफ दिख रहा है इंटू ग्यारह इंटू तेरह। सही है, करेक्ट है। तो सेम टू सेम यहाँ पर देखना, इक्कीस लास्ट वाला देखना, इक्कीस को आप ग्यारह से गुणा करोगे तो दो सौ इकतीस आएगा, क्योंकि टिक हो रखा था तो इसलिए मैं डायरेक्टली इसी पे आ गया। और इक्कीस को दोस्तों आप लोग गुणा करोगे देखो किससे, तेरह से, तो दो सौ चौहत्तर तो नहीं आएगा भाई साहब, और उसने पूछा भी यही है कौन सा नहीं है, हाँ तो इसीलिए नहीं आएगा। ठीक है, ये वाला मैच नहीं कर रहा, बाकी सब में सेम चलेगा। इंटू ग्यारह इंटू तेरह इंटू ग्यारह इंटू तेरह बाकी सब में मैच होगा, इंटू ग्यारह इंटू तेरह वाला मैच हो जाएगा फर्स्ट नंबर से, इंटू ग्यारह इंटू तेरह, पर ये वाला मैच नहीं होगा क्योंकि तीन को गुणा तीन को गुणा करेंगे एक से तो तीन आना चाहिए, इकाई का अंक चार नहीं आएगा ना। तो उसने यही पूछा था कौन सा नहीं है, एक बार जरूर देख लें, मैं फिर बोल रहा हूँ बार बार क्वेश्चन को सोल्व करते समय पढ़ जरूर लें एक बार, ठीक है, करेक्ट है। तो आज अपन बीस प्रश्न ही करेंगे, पांच प्रश्न दोस्तों मैं आपको दे रहा हूँ घर के लिए, होमवर्क के लिए। Question number इक्कीस, क्वेश्चन नंबर बाईस, क्वेश्चन नंबर तेईस, क्वेश्चन नंबर चौबीस और ये क्वेश्चन नंबर पच्चीस। पच्चीस खा गए ये, छब्बीस वाले को पच्चीस मान लेना आप, ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर पच्चीस। तो कहने का मतलब है ये पांच प्रश्न, ये पांच प्रश्न दोस्तों आपको करने हैं घर के लिए, ठीक है। और चैनल को कर लेना है सबसे पहले सब्सक्राइब, पीडीएफ आपको मिल जाएगी, चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें। मज़ा आया कि नहीं आया, बस मुझे इतना बता दो कि आपको मज़ा आया कि नहीं आया, कुछ नया सीखने को मिला, कुछ देखने को मिला, कुछ आपको लेटेस्ट पैटर्न्स का आपको पता लगे कि किस प्रकार के आ रहे हैं। तो इसलिए हाथ जोड़ के आप सभी लोगों से विनती है, मेहनत करें तो नई चीज़ों को लेकर करें, ठीक है। जो प्रेजेंट सिनेरियो का ट्रेंड है उसको लेकर करेंगे, और सीधे सीधे अगर याद भी रख लेंगे ना तो इससे बाहर कोई लॉजिक नहीं जाएगा। ये लॉजिक्स अगर आपने कर लिए, दो तीन बार भी प्रैक्टिस कर ली तो आपके रेगुलर रूटीन में आ जाएंगी फिर ये चीज़ें, फिर आप भूलोगे नहीं इसको, ठीक है, क्लियर है। चैनल को सब्सक्राइब कर लें सबसे पहले तो बेल आइकन प्रेस कर लें और टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लें। जिसको लिंक लिख के आ, आप आलस आ रहे हो, आपत्ति आ रही हो, तो भाई साहब वो डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक दे रखा है टेलीग्राम का, वहाँ पर जाकर विजिट करके आप लोग कर लें, ठीक है। फ्राइडे को टेस्ट होने वाला है, बिल्कुल तैयार रहना दोस्तों। इस फ्राइडे को बेहतरीन टेस्ट होगा आप लोगों के लिए, तो टेस्ट ज़रूर दीजिएगा। संडे को आराम से इसके सॉल्यूशंस वगैरह करवाएंगे फिर। और इसके अलावा अपना ये रहा फाउंडेशन बैच, जिसको भी अपना फाउंडेशन प्रिपेयर करना है, बढ़िया मौका है, रजिस्ट्रेशन ओपन है, ठीक है। संडे को रजिस्ट्रेशन इस वाले बैच के क्लोज हो जाएंगे, इसलिए जिस किसी को भी ज्वाइन करना है आज और कल के अंदर ही दोस्तों ज्वाइन कर लीजिएगा। फ्राइडे सैटरडे के अंदर ही, संडे को इसके रजिस्ट्रेशन क्लोज हो जाएंगे फिर, क्योंकि नया बैच आएगा फिर, ठीक है।
तो इसीलिए new A to Z reasoning foundation batch, ये लाइव प्लस रिकॉर्डेड बैच आपको मिलेगा बढ़िया से। एक साल की वैलिडिटी मिल रही है। वैलिडिटी आपकी तब से चालू होगी जब आप बैच लेंगे, आज से लेंगे तो आज से आपकी वैलिडिटी स्टार्ट होगी, ठीक है ना। D ten D one zero code को एक साथ लिखेंगे, टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। दो सौ मॉक टेस्ट, पूरी थ्योरी, प्रीवियस ईयर पेपर के question, printable notes, video download करने का ऑप्शन, वीडियो को आप लोग जो है स्पीड बढ़ाने घटाने के ऑप्शन, सारी चीज़ें, ठीक है ना। ऐप पे बहुत ही बढ़िया मज़ेदार आपके पास क्विजेज, होमवर्क के क्वेश्चन सब मिलते हैं इसमें। <coughs> इसके अलावा अगर यही बैच आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में चाहिए ना, तो रिकॉर्डेड फॉर्म में भी अवेलेबल है। पूरा बैच आप चाहो तो तीस दिन के अंदर पढ़ के खत्म कर लो आराम से, ठीक है। ट्रिपल नाइन रुपीज़ इसका प्राइस है, टेन परसेंट का डिस्काउंट है, तो आठ सौ निन्यानवे रुपये में एक साल की वैलिडिटी के साथ आपको ये रिकॉर्डेड बैच भी मिल जाएगा। cgl के लिए डेडिकेटेड बैच आपको मिल जाएगा, प्री प्लस मेंस लेवल का, Reasoning का, साथ ही साथ reasoning 3.0 railway special batch, अब की बार RAILWAY पार वन ईयर की validity, RPF, ALP technician, NTPC group D, RRB, JE और टीटी सभी के लिए आप लोग तैयारी कर सकते हैं। RAILWAY का रिकॉर्डेड बैच चाहिए, RAILWAY स्पेशल Reasoning बैच, तो वो भी आपके पास में अवेलेबल है। एएलपी टेक्नीशियन 2023-24 में जितने भी एग्जाम्स होंगे उनके लिए बहुत सारे बच्चे डिमांड कर रहे थे फुल लेंथ टेस्ट की। फुल लेंथ टेस्ट मतलब जिसके अंदर मैथ, Reasoning, जीके, जीएस पूरा बकायदा जैसे पेपर आता है ना सीबीटी वन का। मैं आपको पहले ही बता दूं ये थोड़े हार्ड लेवल के टेस्ट हैं, ठीक है। यहाँ पर आपका स्कोर 60 से 70 परसेंट ही आएगा। ये अगर आपने गेन कर लिया तो वहां आप फोड़ दोगे, फिर 95 परसेंट हंड्रेड परसेंट भी कर सकते हो आप पूरे, क्योंकि जीके बदलती रहती है दोस्तों समय के अनुसार, तो प्रेजेंट के हिसाब से तो डाल दिए अभी, ठीक है। तो बात समझ जाओ अब आप। तो 100 super full length mock test available है, वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में अवेलेबल है एएलपी टेक्नीशियन के लिए। Reasoning के 200 मॉक टेस्ट किसी को प्रैक्टिस के लिए करने हैं तो उसकी प्राइस मात्र अभी एक सौ पच्चीस रुपये रख रखी है, एक साल की वैलिडिटी है। इसके बाद detail solution all India rank भी मिल जाएगी। इसके अलावा इन टेस्टों को आप लैपटॉप कंप्यूटर पे भी लगा सकते हो। डेढ़ सौ मॉक टेस्ट 99 में मिल रहे हैं और 100 Reasoning के मॉक टेस्ट जिसमें एक सेट में 30 प्रश्न हैं। सॉरी।
ठीक है भाई, 100 सुपर मॉक टेस्ट 75 रुपीज, एक साल की वैलिडिटी। ऐप पर चलते हैं सीधा, है ना। एक्सेस बता देता हूँ कैसे करना है, कैसे ज्वाइन करोगे आप, ये जानकारी दे ही दी है आपको, ठीक है। <coughs> तो डाउनलोड कर लीजिएगा ऐप। थोड़ी सी अभी खांसी वासी सही हो जाए, है ना, फिर और बढ़िया से चलेगा कार्यक्रम। <coughs> कह रहा था अंकित भैया पानी दे दो यार। चलो भाई, sir what about M C A C E T? C E T में तो सबसे बड़ा सिलेबस अपना ही बनेगा, है ना, ये बात ध्यान रख लीजिएगा। Reasoning का सिलेबस ही सबसे बड़ा होने वाला है, क्योंकि उसमें बैंक के जो टॉपिक्स हैं जैसे इनपुट आउटपुट हो गया, है ना, सिटिंग, उसके अलावा जो सिलेक्शन टेस्ट वगैरह हो गया, साइन कंक्लूजन के टॉपिक्स, डाटा सफिशिएंसी, ये सारे टॉपिक्स भी ऐड हो जाते हैं सीईटी में, ठीक है। तो सबसे बड़ा सिलेबस फिर इसी का हो जाता है, तो आप लोग आराम से ज्वाइन। फाउंडेशन बैच में अपन सब करेंगे जितना भी है ना, सब पूरा वर्बल, नॉन वर्बल, लॉजिकल तीनों। चलिए ऑल दी वेरी बेस्ट। आप लोग सेशन को शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में, है ना। Love you all, take care, good night. कल मिलते हैं 8 बजे। पीडीएफ डाउनलोड कर लेना टेलीग्राम से।